Hello friends, welcome to the Zorawar classes. आप सभी का स्वागत है इस हिंदी एमसीक्यू की क्लास में। आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्रिया से रिलेटेड एमसीक्यू को। तो सब लोग क्लास से जुड़ जाएंगे और क्लास को शेयर कर देंगे। आ जाते हैं अपने क्वेश्चन पर। आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, पत्ता पेड़ से गिरा वाक्य में प्रयुक्त क्रिया है। ऑप्शन ए है सकर्मक क्रिया, बी ऑप्शन है संयुक्त क्रिया, सी ऑप्शन है सामान्य क्रिया एंड डी ऑप्शन है अकर्मक क्रिया। तो एक चीज आप अपने माइंड में सेट कर लो कि ये लिखा किस तरीके से गया है, पत्ता पेड़ से गिरा, पत्ता पेड़ से गिरा, ठीक है। और जब अपादान कारक होता है, जब अलग होने की कंडीशन होती है, अपादान कारक होता है, अपादान कारक होता है, तो उस कंडीशन में, उस कंडीशन में आपको अकर्मक क्रिया देखने को मिलेगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, पत्ता पेड़ से गिरा वाक्य में प्रयुक्त क्रिया अकर्मक क्रिया होगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अध्यापक ने लड़के को पीटा वाक्य में प्रयुक्त क्रिया है। तो देखिए हम क्रिया पता कैसे करते हैं, जो कह सकते हैं कि कर्ता होता है, कर्ता होता है उसमें क्या लगा करके या किसे लगा करके, ठीक है, क्या या किसे लगा करके जब हम प्रश्न पूछते हैं और उसका हमें उत्तर मिल जाता है तो वो क्रिया का सकर्मक रूप होगा, और अगर उत्तर नहीं मिलेगा तो वो क्रिया का अकर्मक रूप होगा, ठीक है। तो अध्यापक ने लड़के को पीटा, तो अध्यापक ने किसे पीटा, हमें जवाब मिला लड़के को पीटा, ठीक है। किसे पीटा तो लड़के को पीटा, यानी कि किसे का हमें जवाब मिल चुका है। तो ये कौन सी क्रिया हो जाएगी, ये होगी सकर्मक क्रिया, ये होगी सकर्मक क्रिया। तो सेकंड क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। सेकंड क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी, सकर्मक क्रिया होगी। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, यदि भारतीय टीम अच्छा प्रदर्शन करेगी तो विश्व कप जीत जाएगी, ठीक है। यहाँ पे कंडीशन दिया जा रहा है कि यदि भारतीय टीम अच्छा प्रदर्शन करेगी तो विश्व कप जीत जाएगी, और हो सकता हो अगर अच्छा प्रदर्शन ना करे तो ना भी जीते, ठीक है। तो वाक्य में हमें प्रयुक्त क्रिया बताना है। ऑप्शन ए है हेतु हेतुमत भविष्यतकालिक क्रिया, बी ऑप्शन है सामान्य भविष्यतकालिक क्रिया, सी ऑप्शन है संभाव्य भविष्यतकालिक क्रिया एंड डी ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए जब कह सकते हैं कि एक तरीके से ऐसा कंडीशन दिया जाए, एक शर्त रखी जाए। शर्त क्या है? शर्त ये है कि अच्छा प्रदर्शन करना है। शर्त ये है अच्छा प्रदर्शन करना है। जब किसी भी वाक्य में शर्त रखने की स्थिति उत्पन्न हो तो उसमें होता है हेतु हेतुमत, हेतु हेतुमत होता है। लेकिन ये भविष्य की बात कही जा रही है कि जीत जाएगी तो हेतु हेतुमत भविष्यतकालिक क्रिया होगी। ठीक है, हेतु हेतुमत भविष्यतकालिक क्रिया होगी। थर्ड क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है, पुजारी ने नहाकर पूजा की, वाक्य में प्रयुक्त क्रिया है। ऑप्शन ए है संयुक्त क्रिया, बी ऑप्शन है सामान्य क्रिया, सी ऑप्शन है प्रेरणार्थक क्रिया एंड डी ऑप्शन है पूर्वकालिक क्रिया। तो याद रखेंगे कि जब नहा कर या कर या करके या कर आए, ठीक है, कर या करके आए, तो इस कंडीशन में जो क्रिया का रूप होता है, इस कंडीशन में जो क्रिया का रूप होता है वो होता है पूर्वकालिक क्रिया, वो होता है पूर्वकालिक क्रिया। ठीक है, जैसे नहा कर पूजा किया, खाना खा के पढ़ने गया, ठीक है, तो खाना खा के, खाना खा के, इस तरीके से अगर हम कहें तो करके या कर में अगर हम देखें तो पूर्वकालिक क्रिया होती है। ठीक है, तो फोर्थ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट मूव करेंगे। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सामान्य भूतकालिक क्रिया का उदाहरण है? सामान्य भूतकालिक क्रिया का उदाहरण देना है हमें। ऑप्शन ए है कृष्ण ने बांसुरी बजाई थी। ठीक है, तो देखिए बजाई थी, ये लग रहा है ऐसा कि ये कार्य पूरा हो चुका है। ठीक है, ये कार्य पूरा हो चुका है, तो ये होगा पूर्ण, पूर्ण भूतकालिक क्रिया। ठीक है, कृष्ण ने बांसुरी बजाई, तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, ये सामान्य भूतकालिक क्रिया है। सी ऑप्शन में अगर हम देखें कृष्ण ने बांसुरी बजाई है, तो ऐसा लग रहा है ये कार्य अभी अभी समाप्त हुआ है। तो जब कोई कार्य तुरंत समाप्त होता है तो वहाँ होता है आसन्न भूत, वहाँ होता है आसन्न भूत। एंड कृष्ण बांसुरी बजा रहा था, तो ये कार्य अभी चल रहा है, तो ये होगा अपूर्ण भूत, ये होगा अपूर्ण भूत। ठीक है, तो इस तरीके से फिफ्थ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट मूव करेंगे। अगला क्वेश्चन दिया गया है, रवि ने पुस्तक पढ़ी है, रवि ने पुस्तक पढ़ी है, वाक्य में प्रयुक्त क्रिया है। ऑप्शन ए है सजातीय क्रिया, बी ऑप्शन है कृदंत क्रिया, सी ऑप्शन है सहायक क्रिया एंड डी ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं।
तो देखिए ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। अब आपको होने वाला है कंफ्यूजन, ठीक है, अब आपको होने वाला है कंफ्यूजन। कैसे देखते हैं, देखिए आप पढ़े होंगे कि जो विकारी शब्द होते हैं, विकारी शब्द होते हैं वो होते हैं चार, वो होते हैं चार, जिसमें हम सबसे जान पहले जानते हैं संज्ञा को, फिर जानते हैं सर्वनाम को, फिर जानते हैं विशेषण को, विशेषण को, और विशेषण के बाद हम जानते हैं क्रिया को, विशेषण के बाद होता है क्रिया। तो ये तीनों रूप संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण, ये तीनों रूप से अगर कोई क्रिया बनती है तो उसे हम नाम धातु क्रिया कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं? नाम धातु क्रिया कहते हैं। जैसे कोई संज्ञा शब्द लेते हैं हाथ, हाथ से क्या हो जाएगा? हथियाना, ठीक है। सर्वनाम शब्द लेते हैं अपना, अपना से क्या हो जाएगा? अपनाना। तो ये सब नाम धातु क्रिया हो जाती है। लेकिन जो क्रिया से, जो क्रिया से, जैसे मान लीजिए पढ़ एक मूल शब्द है, ठीक है, ये क्रिया है, और इस क्रिया से जब हम प्रत्यय लगा करके, प्रत्यय लगा करके कोई क्रिया बनाते हैं तो उसे हम कहते हैं कृदंत क्रिया। उसे हम क्या कहते हैं? कृदंत क्रिया कहते हैं, कृदंत क्रिया कहते हैं, ठीक है, कृदंत क्रिया कहते हैं। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो पढ़ के साथ लगा हुआ है ई, तो हो गया पढ़ी, ठीक है। तो हमको इसके अकॉर्डिंग जवाब नहीं करना है, बल्कि इसमें एक है शब्द जुड़ा हुआ है। और आप लोग पढ़े होंगे हेल्पिंग वर्ब इंग्लिश में, है क्या होता है? सहायक क्रिया होती है। तो जब हमें इसमें कोई अंडरलाइन नहीं किया गया है तो सबसे लास्ट में है का प्रयोग हुआ है, इसके अकॉर्डिंग हमें बताना है कि इस वाक्य में कौन सी क्रिया का प्रयोग हुआ है। तो छठे क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, इसमें सहायक क्रिया का प्रयोग हुआ है, ठीक है, सहायक क्रिया का प्रयोग हुआ है, ठीक। अगर ये लाइन अंडरलाइन करके देता कि पढ़ी में कौन सी क्रिया है तो इसे हम कृदंत क्रिया करते, लेकिन जब ये पूरी तरीके से अंडरलाइन नहीं है तो है क्रिया के अनुसार हम करेंगे कि इसमें सहायक क्रिया है, ठीक है। बाकी के ये पॉइंट्स आप अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है, वे क्रिकेट खेल रहे थे, वे क्रिकेट खेल रहे थे, वाक्य में प्रयुक्त क्रिया है। ऑप्शन ए है अपूर्ण वर्तमानिक वर्तमानकालिक क्रिया, बी ऑप्शन है संदिग्ध वर्तमानकालिक क्रिया, सी ऑप्शन है संदिग्ध भूतकालिक क्रिया एंड डी ऑप्शन है अपूर्ण भूतकालिक क्रिया। तो अपूर्ण वर्तमानकालिक क्रिया अगर हम इसे देखें तो इस तरीके से हम कर सकते हैं, वे क्रिकेट खेल रहे हैं, खेल रहे हैं, क्योंकि हम पढ़े पढ़े हैं कि वर्तमान काल है तो थे नहीं होगा, ठीक है। संदिग्ध अगर रहे, संदिग्ध वर्तमान कालिक क्रिया रहे तो खेल रहे होंगे, इस तरीके से हम कर सकते हैं, खेल रहे होंगे, ठीक है, खेल रहे होंगे। अब यहाँ पे संदिग्धता बनी हुई है, शायद खेल रहे हों, ना भी खेल रहे हों, ठीक है। और अगर हम संदिग्ध भूतकालिक क्रिया में करेंगे तो इस तरीके से होगा, वे क्रिकेट खेल रहे होंगे, वे क्रिकेट खेले होंगे, खेले होंगे, खेले होंगे। देखिए अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर खेल रहे होंगे तो संदिग्ध वर्तमान कालिक क्रिया और खेले होंगे, खेले होंगे तो संदिग्ध भूतकालिक क्रिया हो जाता है। और एक ही ऑप्शन बचा सेवेंथ क्वेश्चन के लिए, ऑप्शन डी, वे क्रिकेट खेल रहे थे, तो ये हो जाएगा अपूर्ण भूतकालिक क्रिया का रूप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाएंगे। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में अकर्मक क्रिया का उदाहरण है? अकर्मक क्रिया का उदाहरण है। अकर्मक क्रिया अगर हमें क्या या किसे लगाने पर जवाब ना मिले तो अकर्मक क्रिया हो जाएगा, ठीक है। विजय क्या खेल रहा है? क्रिकेट खेल रहा है, जवाब मिल गया। रीन, रवीना क्या पका रही है? खाना पका रही है, तो ये भी जवाब मिल गया। खुशी क्रिकेट खेल रही है, क्या खेल रही है? क्रिकेट खेल रही है, तीनों जवाब मिल गया। मीन्स हम कह सकते हैं ये सब सकर्मक क्रिया के उदाहरण हैं, ठीक है। एक इसमें ऑप्शन बचता है ऑप्शन सी, पिताजी टहल रहे हैं, ये अकर्मक क्रिया होगा। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन, माताजी ने पुत्र से हलवा मंगवाया। यहाँ पर कार्य स्वयं ना करके किसी और के माध्यम से कराया जा रहा है, तो हम लोग ये बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि जब कार्य स्वयं ना करके किसी और के माध्यम से कराया जाता है तो वहाँ पर होती है प्रेरणार्थक क्रिया, वहाँ पर होती है प्रेरणार्थक क्रिया। यानी कि हम कह सकते हैं नाइन्थ क्वेश्चन के लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन, पानी बरसने लगा, पानी बरसने लगा वाक्य में प्रयुक्त क्रिया है। ऑप्शन ए है संयुक्त क्रिया, बी ऑप्शन है सामान्य क्रिया, सी ऑप्शन है पूर्वकालिक क्रिया एंड डी ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए बरसने लगा, ठीक है, बरसने लगा, पानी बरसने लगा है, ये पूरा वाक्य है। लेकिन यहाँ पर अगर हम ध्यान दें तो दो क्रिया एक साथ आ रही है, बरसने लगा, ठीक है। तो इसमें क्रिया का कौन सा रूप होगा? इसमें क्रिया का रूप होगा संयुक्त क्रिया, ठीक है। तो हम कह सकते हैं टेंथ क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, संयुक्त क्रिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन, मोहिनी ने गाना गाया, मोहिनी ने गाना गाया वाक्य में प्रयुक्त क्रिया है। ऑप्शन ए है पूर्ण भूतकालिक क्रिया, बी ऑप्शन है सामान्य भूतकालिक क्रिया, सी ऑप्शन है आसन्न भूतकालिक क्रिया एंड डी ऑप्शन है संदिग्ध भूतकालिक क्रिया। तो यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है, गाना गाया है, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम भूतकालिक की क्रिया में अगर इसको रखते तो हो जाता गाना गाया था, गाना गाया था, ये पूर्ण भूतकालिक क्रिया हो जाता। सामान्य भूतकालिक क्रिया कब बनता, जब हम लिखते कि मोहिनी ने गाना गाया, मोहिनी ने गाना गाया। और संदिग्ध भूतकालिक क्रिया कब होता, जब हम इस तरीके से लिखते कि गाना गाया होगा, गाना गाया होगा। लेकिन ऐसा लग रहा है ये कार्य तुरंत समाप्त हो रहा है, भले यहाँ पर है का प्रयोग किया गया है लेकिन तुरंत समाप्त हुआ है, तो हम कह सकते हैं कि जो ये सेंटेंस है उसके लिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, आसन्न भूतकालिक क्रिया। जब कोई कार्य तुरंत समाप्त हो, ठीक है, ऐसा लगे कि अभी जल्दी ही समाप्त हुआ है, तो वहां पर आसन्न क्रिया होती है, ठीक है। और वो सेंटेंस में कि भूतकालिक है वर्तमानकालिक है वो आपको देखना पड़ता है। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, मोनिका पत्र पढ़ती है, मोनिका पत्र पढ़ती है वाक्य में प्रयुक्त क्रिया है। ऑप्शन ए है सामान्य वर्तमा-, वर्तमान कालिक क्रिया, बी ऑप्शन है अपूर्ण वर्तमान कालिक क्रिया, सी ऑप्शन है संभाव्य वर्तमानिक वर्तमान कालिक क्रिया एंड डी ऑप्शन है संदिग्ध वर्तमान कालिक क्रिया। तो मोनिका पत्र पढ़ती है, इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सामान्य वर्तमान कालिक क्रिया, ठीक है। अगर इसका अपूर्ण वर्तमान कालिक क्रिया हम बनाए तो इस तरीके से लिख सकते हैं, पत्र पढ़ रही है, पत्र पढ़ रही है, ठीक है। संभाव्य में अगर हम इसे बदले तो शायद, शायद या पत्र पढ़ रही होगी, इस तरीके से भी हम लिख सकते हैं, पत्र पढ़ रही हो, ठीक है, रही होगी हो जाएगा तो वो ब-, भविष्य में चला जाएगा, शायद पत्र पढ़ रही हो या पत्र पढ़ रही हो, इस तरीके से हो जाएगा। एंड संदिग्ध वर्तमान कालिक क्रिया में क्या होगा, पत्र पढ़ती या पत्र पढ़ रही होगी, पढ़ रही होगी, ठीक है। तो ये संदिग्ध वर्तमान कालिक क्रिया का रूप हो जाएगा, ठीक है। सारे पॉइंट्स को आप ऐसे क्लियर करते चलेंगे तो वाक्य को में, सॉरी, वाक्य में कौन सी क्रिया है पहचानना ज़्यादा आसान हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में हेतु हेतुमत भविष्यकालिक क्रिया का उदाहरण है? ऑप्शन ए है रमेश अपने पिता से मिलने भरतपुर जाएगा। बी ऑप्शन है अगर मेहनत करोगे तो सफल हो जाओगे। सी ऑप्शन है रोहित तुम खेत जोतिएगा, तुम ही खेत जोतिएगा। एंड डी ऑप्शन है अनिल बहुत दूर चला गया, शायद वह लौट कर नहीं आए। ठीक है, तो देखते हैं क्या होगा। रमेश अपने पिता से मिलने भरतपुर जाएगा। यहाँ पर अगर इस वाक्य में देखें तो ये हो जाएगा सामान्य भविष्यकालिक क्रिया। ठीक है, सामान्य भविष्यकालिक क्रिया होगा। बी ऑप्शन अगर मेहनत करोगे तो सफल हो जाओगे। अभी मैंने बताया कि अगर शर्त रखी जाए, शर्त क्या है? मेहनत करने की। तो मेहनत करने की जब शर्त रहेगी, अभी हम लोग शायद ये सेकंड या थर्ड क्वेश्चन में इस तरह से क्वेश्चन किए गए हैं। ठीक है, तो जब क्या होता है, शर्त रखी जाती है कि तब वो कार्य पूर्ण होगा, तो वहाँ पर हेतु हेतुमत क्रिया का उदाहरण होता है। तो थर्ड, थर्टीन क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा। लेकिन अगर हम देखें सी ऑप्शन में रोहित तुम ही खेत जोतिएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा आज्ञार्थक, आज्ञार्थक भविष्यकालिक क्रिया, आज्ञार्थक भविष्यकालिक क्रिया हो जाएगा। एंड अनिल बहुत दूर चला गया, शायद वह लौट कर नहीं आएगा, तो ये संभाव्य होगा, संभाव्य भविष्यकालिक क्रिया होगा। ठीक है, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख दे रही हूँ, आप लोग इसे अच्छे से लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं, अगला क्वेश्चन देखेंगे। फोर्टीन क्वेश्चन, फोर्टीन क्वेश्चन है, नेहरू जी जेल से पत्र लिखा करते थे। ठीक है, क्या दिया गया है? पत्र लिखा करते थे। वाक्य में प्रयुक्त क्रिया, वाक्य में प्रयुक्त क्रिया। ऑप्शन ए है सामान्य क्रिया, बी ऑप्शन है पूर्व, पूर्वकालिक क्रिया या पूर्णकालिक क्रिया हम कह सकते हैं, सी ऑप्शन है संयुक्त क्रिया एंड डी ऑप्शन है सहायक क्रिया। तो क्या इसके लिए करेक्ट आंसर होगा? इसके लिए करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, क्योंकि लिखा और करते एक साथ आया है। ठीक है, लिखा और करते एक साथ आया है, तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट मूव करते हैं और ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है। बच्चे दौड़ रहे हैं, बच्चे दौड़ रहे हैं वाक्य में प्रयुक्त क्रिया है। ऑप्शन ए है अकर्मक क्रिया, बी ऑप्शन है सकर्मक क्रिया, सी ऑप्शन है सामान्य क्रिया एंड डी ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं।
तो बच्चे क्या दौड़ रहे हैं, ठीक है, क्या बच्चे क्या दौड़ रहे हैं, तो हमें कोई जवाब नहीं मिला। बच्चे किसे दौड़ रहे हैं तो भी हमें जवाब नहीं मिला, यानी कि हम कह सकते हैं कि 15 क्वेश्चन में करेक्ट होगा आंसर ऑप्शन ए, अकर्मक क्रिया। ठीक है, अकर्मक क्रिया, दौड़ना अक्सर जो है ये अकर्मक क्रिया के अंतर्गत आता है। तो 15 क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो इस तरीके से हमारे सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गए क्रिया से रिलेटेड। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम होगी तो वो हमें कमेंट बॉक्स में लिख देगा, मैं उसको देख लूँगी। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में, शाम को 7 बजे ईवीएस की क्लास में। और आज की जो हमारी क्लास होने वाली है, आज की शाम की जो हमारी क्लास होने वाली है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अच्छे से पढ़ करके आइएगा आप लोग, अच्छे से पढ़ करके आइएगा। देखते हैं कितने लोग का कितना सही होगा। तो मिलते हैं शाम को 7 बजे। Thank you.